Hello friends, welcome to optimistic studies. आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू फॉर छत्तीसगढ़ mahilasupervisor. जैसा कि हम सभी जानते हैं, mahilaparyavekshak का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है, तो इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू का सेशन आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, जननी सुरक्षा योजना कब आरंभ की गई? आपके ऑप्शंस हैं 12 अप्रैल 2005, 12 अप्रैल 2008, 2 मई 2009, 5 जून 2011। यहाँ सही उत्तर है 12 अप्रैल 2005, यानी कि जननी सुरक्षा योजना प्रारंभ आरंभ की गई 12 अप्रैल 2005 को। नेक्स्ट, धात्री माँ नामक संस्था किससे संबंधित है? घरेलू हिंसा, अनाथ बच्चों तथा एक निराश्रित महिला, कामकाजी महिला, इनमें से कोई नहीं। सही और यहाँ सही उत्तर है धात्री माँ नामक संस्था जो है किससे संबंधित है? अनाथ बच्चों तथा एक निराश्रित महिला। ठीक है, आइए इसका एक्सप्लेनेशन देख लें हम। एक्सप्लेनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान से सुनिए। मातृ कुटीर, मातृ कुटीर यदि एग्जाम में आता है मातृ कुटीर किससे संबंधित है, तो आपका सही उत्तर होगा धात्री माँ। अब धात्री माँ के बारे में सुनिए। जो धात्री माँ नामक संस्था है वह राजनांदगांव तथा बिलासपुर में संचालित की जा रही है। कहाँ संचालित की जा रही है? राजनांदगांव तथा बिलासपुर में। वर्ष 2005-6 में से यह संस्था जगदलपुर एवं दुर्ग जिले में भी प्रारंभ की गई है। संस्था में 3-4 अनाथ बच्चों तथा एक निराश्रित महिला को एक साथ परिवार के रूप में गठित कर पारिवारिक वातावरण में मां व बच्चों के निःशुल्क परिपालन, पोषण एवं बच्चों के शिक्षण, प्रशिक्षण, स्वास्थ्य की देखभाल आदि की सुविधा मुहैया कराई जा रही है। बच्चे वयस्क होने पर स्थापित होने तक संस्था में रहते हैं। इसका मतलब आपने क्या समझा कि जो धात्री माँ नामक संस्था है वह किसके लिए है? जो निराश्रित बच्चे हैं, है ना, और जो निराश्रित महिलाएं हैं, है ना, माँ जो हैं, जो महिलाएं हैं, तो उनको क्या करते हैं, ये एक साथ रखते हैं, जिससे बच्चों को माँ का प्यार मिले और माँ को वात्सल्य अपने बच्चों से वो कर सके। अपने बच्चों मतलब जो वो निराश्रित बच्चे हैं, ठीक है। तो ये इस योजना का उद्देश्य क्या है? अनाथ बच्चों व निराश्रित महिला को एक परिवार के रूप में एक इकाई का गठन कर पारिवारिक वातावरण निर्मित करना, ताकि बच्चों को धात्री माँ का व महिला को बच्चों का स्नेह मिल सके। जैसा कि मैंने अभी आपसे कहा, छत्तीसगढ़ प्रदेश में बिलासपुर तथा राजनांदगांव में मातृ कुटीर संचालित है। अब यहाँ से एग्जाम में आपसे पूछ सकता है किन किन जिलों में मातृ कुटीर संचालित है, तो आपका उत्तर होगा बिलासपुर, राजनांदगांव और क्या होगा जगदलपुर एवं दुर्ग, यानी कि चार जिलों में धात्री माँ कुटीर और मातृ कुटीर या धात्री माँ संस्था संचालित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए देखते हैं, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं 24 जनवरी, 8 मार्च, 14 नवंबर, 14 सितंबर। यहाँ सही उत्तर है 24 जनवरी। आपको याद क्या करना है, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? 24 जनवरी को। इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। इस दिन इंदिरा गांधी पहली बार प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठी थी, इसलिए इस दिन को राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया था। ठीक है, तो 24 जनवरी किससे रिलेटेड है? राष्ट्रीय बालिका दिवस। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशोरी बालिका दिवस कब मनाया जाता है? किशोरी बालिका दिवस कब मनाया जाता है? मंगलवार को, बुधवार को, रविवार को या शुक्रवार को? तो यहाँ सही उत्तर है आपका मंगलवार को। इसके बारे में आप अधिक और अधिक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन यहाँ से आप लोग जान लीजिए। जो ये किशोरी बालिका दिवस है वह आंगनबाड़ी में मनाया मनाया जाता है ना। जिले के प्रत्येक आंगनबाड़ी में किशोरी बालिका दिवस मनाया जाता है। अब आप बोलेंगे किशोरी बालिका दिवस तो एक दिन मनाना चाहिए, तो नहीं, यह प्रत्येक माह के चौथे मंगलवार को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? प्रत्येक माह के चौथे मंगलवार को किशोरी बालिका दिवस प्रत्येक आंगनबाड़ी में मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है ना, आपको याद रखना है। और क्यों मनाया जाता है सुनिए, इसमें बालिकाओं का स्वास्थ्य प्रशिक्षण होता है और क्या होता है, बालिकाओं को हाइजीन, अनीमिया, स्वास्थ्य संबंधी जानकारी दी जाती है। यहाँ हम कौन सी बालिकाओं की बात करें? 11 से 14 वर्ष की किशोरी बालिकाओं की बात कर रहे हैं। किसकी बात करें? 11 से 14 वर्ष की। यदि आप नोट्स बना रहे हैं तो उसमें लिख लीजिए, है ना, कि ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आने की उम्मीद है कि ये आ सकता है किशोरी बालिका दिवस, क्योंकि आंगनबाड़ी से रिलेटेड है तो ऑब्वियस है कि आ जाएगा, है ना। तो किशोरी बालिका दिवस कब है? प्रत्येक माह के चौथे मंगलवार को। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कितनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए एक आंगनबाड़ी पर्यवेक्षक नियुक्त होती हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आपने सभी भरा है फॉर्म जिसकी आप तैयारी करें तो आपको पता होना चाहिए ना कि आपको जो सुपरवाइज़र की जो पोस्ट मिलेगी तो आपके अंदर कितनी कार्यकर्ताएं रहेंगी, है ना। तो आपके ऑप्शन हैं पच्चीस, देन बीस, फिर पंद्रह, दस। तो कितने आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए एक आंगनबाड़ी पर्यवेक्षक नियुक्त होती है? यहाँ सही उत्तर है पच्चीस, है ना। इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। पच्चीस आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए एक आंगनबाड़ी पर्यवेक्षक नियुक्त होती हैं। ठीक है, तो यदि आप कि इसमें आप ज्वाइन करती हैं तो आपके अंदर में कितनी कार्यकर्ताएं रहेंगी, 25 आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं रहेंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, आंगनबाड़ी में उपलब्ध कराई जाने वाली कौन सी सेवाएं हैं, यानी कि आंगनबाड़ी द्वारा कौन सी सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं, ये प्रश्न पूछ रहा है ना। आपके ऑप्शंस हैं 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों का टीकाकरण, फिर 15 से 45 वर्ष के आयु वर्ग की सभी महिलाओं के लिए पोषण और स्वास्थ्य शिक्षा, फिर 3 से 6 वर्ष की आयु के बच्चों को अनौपचारिक, अनौपचारिक विद्यालय पूर्व शिक्षा प्रदान करना, उपरोक्त सभी। तो यहाँ सही उत्तर है उपरोक्त सभी, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? 2011 में, 2013 में, 2015 में, 2016 में। यहाँ सही उत्तर है 2015 में, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 2015 में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजिटल गुड्डा गुड्डी बोर्ड किस योजना के बारे में सूचना, शिक्षा, संचार सामग्री का प्रसार करने का कार्य करता है? आपके ऑप्शंस हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सुकन्या समृद्धि योजना, प्रियदर्शनी योजना, अस्मिता योजना। तो डिजिटल गुड्डा गुड्डी किससे रिलेटेड है? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 0 से 6 वर्ष के सभी बच्चों के विकास और लर्निंग आउटकम को बढ़ाने के उद्देश्य से किस योजना को प्रारंभ किया गया है? राष्ट्रीय बाल नीति, एकीकृत बाल विकास सेवा, लैंगिक बजटिंग योजना, बाल पुरस्कार योजना। यहाँ सही उत्तर है एकीकृत बाल विकास सेवा। देखिए हमने ये सभी योजनाएं डिस्कस की हैं, यदि आपने नहीं देखा होगा तो प्लेलिस्ट अवेलेबल है optimisticstudies की यूट्यूब चैनल में, आप जाकर के उन सभी को देख सकते हैं, जो कि बहुत ही लाभदायक होगा आपकी आने वाली अभी छत्तीसगढ़ mahilasupervisor के एग्ज़ाम के लिए, है ना। आगे देखते हैं हम, निम्नलिखित में से किस कारण समान जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं? आपके ऑप्शंस हैं, जब एक निषेचित अंडे का दो भागों में विभाजन हो तथा दोनों भाग अलग हो जाएं, जब एक शुक्राणु दो अंडाणुओं का निषेचन करता है, फिर जब दो अंडाणु एक शुक्राणुओं का निषेचन करें, जब बिना निषेचन के भ्रूण बनता है। तो यहाँ सही उत्तर क्या है? जब एक निषेचित अंडे का दो भागों में विभाजन हो तथा दोनों भाग अलग हो जाएं, ठीक है, तब क्या होता है? जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ नंबर पे ध्यान मत दीजिए, है ना। जो गर्भवती स्त्रियों में सामान्य ब्लड ग्रुप की जांच के अलावा रक्त के एक और तत्व की जांच की जाती है, जो बहुत, तो कौन से, यानी कि ब्लड ग्रुप की तो जांच होती है जो गर्भवती स्त्रियां रहती और किस चीज़ की जांच होती है ये पूछ रहे हैं ना। तो आर एच कारक, देन ल्यूकोसाइट जांच, एरिथ्रोसाइट जांच या लिम्फोसाइट जांच। तो यहाँ सही उत्तर है आर एच कारक जांच, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गर्भाशय में विकसित हो रहे भ्रूण को निम्नलिखित में से किस संरचना द्वारा पोषक तत्व मिलता है? फेलोपियन ट्यूब द्वारा, गर्भाशय द्वारा, प्लेसेंटा द्वारा, उपरोक्त में से किसी के भी द्वारा नहीं। तो यहाँ सही उत्तर है प्लेसेंटा द्वारा। आप अपने मन में भी आंसर देते जाइए, है ना, या फिर वीडियो को पॉज करके आप पहले आंसर सोच लीजिए फिर आगे कंटिन्यू कीजिए। इससे क्या है कि आपने जो पढ़ा है उसका रिवीजन भी हो जाएगा, है ना, और जो चीज़ आप नहीं जानते तो आप इस वीडियो को देख करके जान लेंगे, है ना। ये इसकी pdf हमारे telegram channel में उपलब्ध करा दी जाएगी, तो आपको स्क्रीनशॉट लेने की ज़रूरत नहीं है, है ना। आप केवल ध्यान से सुनिए इसको। मनुष्यों में लिंग संलग्न लक्षणों की वस-, वंशागति मुख्यतः होती है एक्स गुणसूत्र से, वाई गुणसूत्र से, ऑटोसोम से, इनमें से कोई नहीं। तो लिंग संलग्न लक्षणों की वंशागति किससे होती है? एक्स गुणसूत्र से। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि बार-बार पूछा जाता है सभी एग्जाम्स में, है ना। विभिन्न एग्जामों में ये पूछा भी गया है और आने की प्रायिकता इनकी ज़्यादा है इन, इन ऐसे प्रश्नों की, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्न में से कौन सी बीमारी वंशानुगत होती है? स्कर्वी, दूरदृष्टि दोष, कलर ब्लाइंडनेस, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सी बीमारी वंशानुगत है? Colour blindness. नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा रोग संक्रामक संक्रामक है? मलेरिया, मधुमेह, हाइपरटेंशन, क्वाशरकोर। तो यहाँ सही उत्तर है मलेरिया। मलेरिया संक्रामक है, है ना। फिर दमा श्वास रोग है, इनमें से कौन इसका कारण है? आपके ऑप्शंस हैं वायु नली में संक्रमण, फेफड़ों में संक्रमण, प्लूरल गुहा में रुधिर या जल भर जाना, लास्ट ऑप्शन फेफड़ों की भित्तियों में पेशियों का संकुचन। तो यहाँ सही उत्तर है फेफड़ों की भित्तियों में पेशियों का संकुचन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पोलियो वायरस का संक्रमण किसके द्वारा होता है? आपके ऑप्शंस हैं मच्छरों के द्वारा, सीसी मक्खी के द्वारा, मधुमक्खी के द्वारा, दूषित जल तथा खाद्य पदार्थ के कारण। यहाँ सही उत्तर है दूषित जल तथा खाद्य पदार्थ के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, काला जार रोग का रोगाणु निम्नलिखित में से कौन सा है? जिया, जियार्डिया, टाइपेनोसोमा, लेशमानिया वायरस। तो काला जर रोग का रोगाणु कौन सा है? लेशमानिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, संक्रामक रोगों जैसे हैजा को रोकने के लिए यह आवश्यक है मच्छरों की जनसंख्या पर नियंत्रण, आसपास के सभी जलाशयों को सुखाना, लोगों को यह शिक्षा देना कि वे उबले पानी का उपयोग करें तथा खुले वातावरण में रखे भोजन पदार्थ न खाएं। लास्ट ऑप्शन, स्वस्थ लोग रोगियों के संपर्क में न आए। यह सही उत्तर है लोगों को यह शिक्षा देना कि वे उबले पानी का उपयोग करें तथा खुले वातावरण में रखे भोजन पदार्थ न खाएं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका संबंध डिप्थीरिया रोग से है? फेफड़ों का, यकृत का, कंठ का, रुधिर का। यहाँ सही उत्तर है कंठ का। कंठ का संबंध किससे है? डिप्थीरिया रोग से। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवाणु जनित रोगों की औषधियाँ अधिक होती हैं जबकि विषाणु यानी कि वायरस जनित रोगों की नहीं, क्योंकि आपके ऑप्शंस हैं अधिकांश जीवाणु परपोषी होते हैं, सभी विषाणु परपोषी होते हैं और उनके चारों ओर प्रोटीन का एक सुरक्षात्मक आवरण होता है। विषाणु जीवाणु से बहुत छोटे होते हैं, इनमें से कोई नहीं। यानी कि हम सभी देखते हैं कि जो भी एंटीबॉडीज़ जो भी डेवलप हो जाती हैं, है ना, तो ये बोल रहे हैं कि जीवाणु हमको जीवाणु रोगों की औषधियाँ अधिक होती हैं लेकिन विषाणु की विषाणु की अधिक क्यों नहीं होती? जैसे कि अभी कोरोना चल रहा है तो दवाइयाँ इतनी उपलब्ध नहीं जल्दी हो पाई हैं, है ना, तो कारण क्या आपसे पूछ रहा है, तो क्या है यहाँ आपका सही उत्तर? सभी विषाणु परपोषी होते हैं और उनके चारों ओर प्रोटीन का एक सुरक्षात्मक आवरण होता है। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना, क्योंकि अभी करंट से रिलेट करके पूछ सकता है ये। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, पीलिया यानी कि जॉन्डिस रोग का संबंध शरीर के किस अंग से है? फेफड़े से, गुर्दे से, यकृत से, इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है यकृत से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणुओं के द्वारा नहीं होता है? ट्यूबरक्लोसिस, छोटी माता, प्लेग, हैजा। यहाँ सही उत्तर है छोटी माता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसके कारण एथलीट्स फुट नामक बीमारी होती है? आपके ऑप्शंस हैं फंगस, बैक्टीरिया, वायरस, शैवाल। यहाँ सही उत्तर है फंगस, है ना, फंगस के कारण एथलीट्स फुट नामक बीमारी होती है। तो ये हमारा कुछ प्रश्नों का संकलन था, आगे हम और भी डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए ऑप्टिमिस्टिक लर्निंग, और यदि आपको हाँ, इसकी pdf चाहिए तो, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और फ्री pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी आपको यदि डाउट हो इस सेशन से रिलेटेड या अन्यथा और किसी भी चीज़ से रिलेटेड या फिर और कोई सा वीडियो आप चाहते हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर के बता सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा, यदि अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स ग्रुप में इसको शेयर कीजिए। तब तक के लिए thank you for the session.